क्या आपको पता है कि RBL Bank का मेन प्रॉब्लम क्या है? RBL Bank का मेन प्रॉब्लम ग्रोथ यानी कि क्रेडिट ग्रोथ नहीं है, बिजनेस ग्रोथ नहीं है। तो अगर आपके पास RBL Bank का शेयर है तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। RBL Bank का जो मेन मुद्दा है वो है कंपनी का एसेट क्वालिटी, जिसके कारण कंपनी का शेयर प्राइस 700 से लेके 100 के नीचे तक आते हुए आप लोगों ने देखे होंगे। तो अभी का सिचुएशन आपको पता है। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने की कोशिश करेंगे कि RBL Bank का जो एसेट क्वालिटी है वो अभी कैसा है, जिसके कारण कंपनी इतना प्रेशर में है। तो चलिए जानते हैं RBL Bank का एसेट क्वालिटी यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट के बारे में। तो सबसे पहले जैसे कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं कि कंपनी का जो एसेट क्वालिटी है वो उतना अच्छा अभी भी नहीं है। ग्रॉस एनपीए यानी कि बैंक का जो लोन बांटता है, लोन बांटने के बाद जो इंटरेस्ट का पैसा होता है वो 90 डेज के अंदर नहीं आते हैं तो उसको एनपीए के अंदर डाल दिया जाता है, तो उसको ग्रॉस एनपीए कहलाता है। तो RBL Bank ने जैसे कि जितना भी पैसा बांटा उसमें से अभी भी 3.61% पैसा ग्रॉस एनपीए के अंदर मौजूद है, यानी कि ये पैसा अभी तक नहीं आया है जो आना चाहिए था। तो RBL Bank का जो ग्रॉस एनपीए दिसंबर क्वार्टर में ओपनिंग था वो है 2457 करोड़ और उसमें जो नया विद इन दिस क्वार्टर नया जो एडिशन हुआ है वो है 608 करोड़। राइट साइड में आप यहाँ पे देख पाएंगे 2457 करोड़ लास्ट क्वार्टर में ये क्लोजिंग था तो इसको ओपनिंग किया गया है। उसके बाद नया जो जुड़ा है वो है 608 करोड़, यानी कि नया एनपीए इसके साथ जुड़ा है। लास्ट क्वार्टर में कितना था, 812 करोड़ जुड़ा था, लेकिन इस क्वार्टर में ये कम हुआ, तो ये अच्छी बात है बैंक के लिए। अपग्रेड कितना किया गया है तो 99 करोड़ यहाँ पे अपग्रेड किया गया है। कितना रिकवरी बैंक किया है तो 126 करोड़ का रिकवरी कंपनी ने किया है, यानी कि जो एनपीए पहले था उसको कंपनी ने रिकवर किया है, तो रिकवरी भी यहाँ पे ठीक ठाक दिखाई दे रहा है। अगर राइट ऑफ की बात करें, यानी कि कुछ पैसा जो कंपनी अपने जो बैलेंस शीट उसको बैलेंस शीट से निकालते हैं, तो इस क्वार्टर के अंदर 371 करोड़ का राइट ऑफ किया गया है। तो सारे हिसाब करने के बाद RBL Bank के ऊपर 2469 करोड़ का जो क्लोजिंग ग्रॉस एनपीए दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे स्लाइटली, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, स्लाइटली अमाउंट के हिसाब से यहाँ पे बढ़ा है, यानी कि कंपनी का जो ग्रॉस एनपीए है वो अमाउंट के हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पे बढ़ा है, लेकिन परसेंटेज वाइज इसीलिए कमा है क्योंकि कंपनी का जो क्रेडिट ग्रोथ है वो इंप्रूव हुआ है। तो अभी कंपनी के ऊपर ग्रॉस जो एनपीए है वो 3.61% का है, जो लास्ट क्वार्टर में था 3.80%।
Subscribe now and press the bell icon.
अभी बात करते हैं कंपनी का नेट एनपीए का, यानी कि लास्ट क्वार्टर में कंपनी के ऊपर 790 करोड़ का एनपीए हुआ करता था, नेट एनपीए, यानी कि जो पैसा वापस नहीं आने वाला है वो एकदम खाते में आउट करके रखा है, तो ये 790 करोड़ का था।
अभी भी ये अमाउंट सेम है, यानी कि RBL Bank का जो नेट NPA है वो अभी भी अमाउंट के हिसाब से सेम है। तो ये परसेंटेज वाइज देखेंगे तो ये डिक्रीजनेस आपको दिखाई देगा, क्योंकि मार्केट के अंदर जो लोन बांटा है वो इंक्रीज हुआ है। तो 1.26 परसेंट था पहले, वो गिर के 1.18 परसेंट हो गया है। ये एक के नीचे अच्छा एक नंबर माना जाता है, लेकिन अभी भी RBL Bank के ऊपर 1.18 परसेंट का दिखा रहा है। उसके बाद स्लिपेजेस रेशियो को भी आप देखिए, यानी कि कितना जो नया NPA यहाँ पे डिक्लेयर हुआ है वो रेशियो कम होना अच्छी बात होता है। तो देखते हैं यहाँ पे जो स्लिपेजेस रेशियो है वो 0.83 परसेंट से गिर के 0.61 परसेंट में आया है। तो ये अच्छी बात है बैंक के लिए, जो 500 करोड़ के आसपास था वो 383 करोड़ में आ चुका है। यानी कि यहाँ पे जो ग्रॉस NPA के अंदर जो पैसा कंप्लीटली नहीं आने वाला होता है वो नेट NPA में डाला जाता है। तो ग्रॉस NPA से 300, 800, 383 करोड़ नया जो स्लिपेजेस है वो जोड़ के नेट NPA में जुड़ चुका है। अभी थोड़ा हम लोग NPA को ब्रेकआउट करते हैं। सबसे पहले ग्रॉस NPA को समझते हैं। तो कंपनी दो हिस्से में अपने लोन बांटता है, एक होता है होलसेल एंड दूसरा होता है रिटेल। होलसेल यानी कि जो बड़ा कॉर्पोरेट को जाता है वो, और रिटेल यानी कि छोटा मोटा जो लोन बांटता है वो। तो होलसेल के अंदर जो ग्रॉस NPA है वो 1172 करोड़ का रहा, जो क्वार्टर टू क्वार्टर वाइज यहाँ पे कम हुआ है। लेकिन रिटेल का जो NPA है वो यहाँ पे बढ़ा है, यानी कि छोटा मोटा जो लोन है उसमें ही कंपनी को दिक्कत अभी दे रहा है। बिजनेस लोन की बात करें तो रहा 473 जो आपका बड़ा है। क्रेडिट कार्ड की बात करें तो ठीक ठाक है। माइक्रो बैंकिंग यहाँ पे कम हुआ है तो अच्छी बात है। रिटेल एग्री के अंदर थोड़ा सा बड़ा है, अदर्स के अंदर भी थोड़ा सा बड़ा है। तो सब मिला के करीब करीब 2469 करोड़ का ग्रॉस NPA अभी है, जो क्वार्टर टू क्वार्टर देखेंगे तो थोड़ा अमाउंट के हिसाब से बड़ा है। नेट NPA की बात करते हैं तो जब नेट NPA की बात करें तो वहां पे होलसेल के अंदर थोड़ा सा इंप्रूवनेस दिखाई दे रहा है क्वार्टर टू क्वार्टर वाइज, जहां पे 362 करोड़ का नेट NPA था कॉर्पोरेट का, वो यहाँ पे कम होके 322 में आ गया है। लेकिन लेकिन रिटेल का जो NPA है, नेट NPA है, वो यहाँ पे बढ़ा है, 428 से इंक्रीज होके 468 में आ चुका है। और यहाँ पे सारे को मिला के यहाँ पे अमाउंट देखिए नेट NPA का वो सेम रहा है। तो मुद्दे की बात यह है कि कंपनी का NPA इंक्रीज हो रहा है, तो अगर आपके पास ये शेयर है अच्छी तरह से रिसर्च कीजिए, उसके बाद ही निवेश।